हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आपको स्टार्टिंग के दो वीडियोस दिखाने के बाद में आपसे कहा जाए अब आप इसको सब्सक्राइब करो या फिर आप ये हमारा पैकेज ले लो, ऐसा कुछ भी नहीं है। हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। तो जैसा कि टेस्ट पेपर सीरीज़ लिखा हुआ है जिसमें कि हमने आज आपको करवाने जा रहे हैं कक्षा दसवीं संस्कृत के बच्चों के लिए suktayaha, जो हमारा नौवां पाठ है, जिसका हमने आपको Magnet Brains test paper series में आपको पीडीएफ तो दे दिया था दो दिन पहले। अब आपने कितना उसको सही किया ये अब हम देख लेते हैं। तो बहुविकल्पात्मक प्रश्न हमने पूछे थे। बहुविकल्पात्मक प्रश्न पूछने का मतलब यह है कि तरीका देखिए हमने बदल दिया है, लेकिन अगर जैसे आपको विकल्प छांटना आ गया तो कम से कम आपको ये समझ में आएगा कि अगर एक पद वाला आपका उत्तर आ जाता है, बहुविकल्पीय प्रश्न हल करने से आपकी हेल्प क्या होने वाली है या आपकी सहायता क्या होगी आपके प्रश्न पत्र में, उसको हम बता देते हैं कि अगर आपसे एक पद वाला कोई भी प्रश्न पूछ लिया जाए इस पार्ट से जुड़ा हुआ तो वो आप आराम से कर पाएंगे, क्योंकि आपने इतने सारे जब विकल्प को हल कर रखा होगा तो आपको पता होगा कि किस विकल्प का क्या अर्थ निकलता है या किस प्रश्नवाचक शब्द के स्थान पे हम कौन सा उत्तर सही करते हैं। ठीक है, तो जैसे पहला भाग है उसमें लिखा है बहुविकल्पात्मक प्रश्न, तो क्या बनता है प्रश्न, यथा चित्ते यानी जैसी चित्त में अवक्रता, वक, अवक, वक्रता क्या होता है, वक्र का अर्थ होता है टेढ़ा मेढ़ा, अवक्रता यानी सरलता, सीधापन, जैसी चित्त में यानी जैसे चित्त यानी मन में, जैसी मन में सरलता हो तथा वैसी ही कहाँ होनी चाहिए, वैसी कहाँ होनी चाहिए बताइए। जैसी अवक्रता मन में हो वैसी ही आपकी किस जगह पे हो तो आप एक महात्मा पुरुष बन जाते हैं, आप सज्जन पुरुष कहे जाते हैं। तो कहाँ कहाँ होना चाहिए, बोले जैसी मन में हो वैसी ही आपकी वाणी में हो। तो वाणी शब्द का यहाँ पे बताइए कौन सा शब्द प्रयोग हुआ है, वाची। कुत्र हमारा लिखा हुआ है तो सप्तमी विभक्ति युक्त कहाँ बन रहा है शब्द हमारा, वाची। यथा चित्ते अवक्रता तथा वाची भवेत, वैसी ही वाणी में होना चाहिए। उसी पुरुष को कैसा कहा जाता है, महात्मा पुरुष कहा जाता है। चलिए ठीक है, मनुष्येण मनुष्य के द्वारा प्राणेभ्यो अपि कह विशेषतः रक्षता, मनुष्य के द्वारा प्राणों से भी बढ़कर किसको विशेषतः रक्षा करनी चाहिए, किसकी विशेष रूप से रक्षा करनी चाहिए, प्राणों से भी बढ़कर किसकी रक्षा करनी चाहिए, सदाचारम सदाचार की, धनम की धन की करनी चाहिए, वस्त्र की करनी चाहिए, भोजन की करनी चाहिए। भाई बताइए क्या उत्तर बनेगा, सदाचारम। सदाचार को क्या करना चाहिए, रक्षित करना चाहिए, हमेशा उसकी रक्षा करनी चाहिए। सदाचार क्या होता है, सत आचार, सत धन आचार बनता है हमारा सदाचार। सत का अर्थ हुआ अच्छा, आचार का अर्थ आचार नहीं हुआ, आचार का अर्थ हुआ आचरण, मतलब आपके द्वारा किया जाने वाला व्यवहार, आपके काम। ठीक है, तो यहाँ पे उत्तर क्या बनेगा हमारा, सदाचारम।
कह स्वपुत्रे विद्याधनम दातुम तपस्तिपे, कौन अपने पुत्र को विद्याधन दे, स्वपुत्रे अपने पुत्र को विद्याधन दातुम तपः तेपे, विद्याधन देने के लिए बहुत तपस्या करता है कौन? कौन अपने पुत्र को विद्या रूपी धन देने के लिए बहुत अधिक तप करता है? तो बताइए, यहाँ पे स्वपुत्र की जगह हम स्वपुत्राय लिख लें तो ज़्यादा और अच्छा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ देने की बात आ रही है ना, तो यहाँ पे हम पुत्र शब्द में सप्तमी ना लग के हम इसको पुत्राय कर लें तो और अच्छा शब्द बनेगा, है ना, और सही बनेगा अपने पुत्र के लिए। अब जबकि को का अर्थ निकल रहा है पुत्रम होना चाहिए, लेकिन दा धातु है ना, दानार्थे चतुर्थी, जिसको दिया जाए दान वो जाता है संप्रदान। तो यहाँ पे किसको देने की बात हो रही है? पुत्र को देने की बात हो रही है, तो पुत्र क्या बनना है? चतुर्थी विभक्ति बनेगी। तो पुत्र के स्थान पे पुत्राय कर लीजिए, ठीक है ना, क्योंकि हमें ये भी भाई ये शब्द भी हमें सही होने ही चाहिए, नहीं तो एक विभक्ति की ही वजह से अर्थ का अनर्थ हो जाता है। कह यानी कौन अपने पुत्र को विद्याधन देने के लिए तपह तेपे बहुत अधिक तपस्या करता है। कौन करता है? पिता करता है, भ्राता करता है, भगिनी करती है, या को अपीना, या कोई भी नहीं करता है। तो कहेंगे पिता। पिता यहाँ पे प्रथमा विभक्ति एक वचन युक्त पद है, ये हमारा उत्तर बन जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं, लिखा हुआ है इति उक्ति, इत्युक्ति, इति उक्ति ऐसा कहना। इत्युक्ति शब्द किससे मिलकर बना है? इति उक्ति यानी ऐसा, उक्ति कहना, कस्य कृते किसके लिए कृतज्ञता भवती, किसके लिए कृतज्ञता होती है, किसकी कृतज्ञता होती है बताइए। ऐसा कहना ही कि मेरे पिता ने मुझे जो विद्याधन दिया उसके लिए उन्होंने बहुत अधिक तप किया, ऐसा कहना ही किसकी किसकी कृतज्ञता होती है बताइए? मित्र की होती है वो कृतज्ञता, पुत्र की होती है, ग्रह की होती है, या जन की होती है? तो वो एक पुत्र की कृतज्ञता होती है कि वो अपने पिता के प्रति कैसा है, कृतज्ञ है, यानी उनके, उनने जो तप किया विद्याधन देने के लिए उसके प्रति वो विनम्र है, कृतज्ञ है। ठीक है ना, एहसान मानने वाले को कृतज्ञ कहा जाता है। तो पुत्र से यहाँ पे सही उत्तर बन जाएगा। के समत्वम इति तथ्यतः, कौन समत्व के यानी कौन समत्व होते हैं इति तथ्यतः, ऐसा जो कहा गया है, तथ्य रूप से कहा गया है, प्रमाणिक रूप से कहा गया है कि के समत्वम, समत्व किसको कहते हैं, समत्व कौन होते हैं बताइए? देशवासी नः, देशवासी होती हैं, पक्षिणः पक्षी समत्व होते हैं, महात्मनः महात्मन होते हैं या अवक्रता, बताइए। तो क्या होगा इसका सही उत्तर हमारा? महात्मनः। महात्मा कहते हैं कैसे होते हैं? समत्व का भाव रखने का उनके अंदर क्या गुण होता है, कौन किन के अंदर होता है, कौन समत्व होते हैं, ऐसा तथ्य रूप से कहा गया है, ऐसा प्रमाणिक रूप से कहा गया है कि वे ही महात्मा होते हैं जिनके अंदर समत्व का भाव होता है, जिनकी वाणी में और मन में अवक्रता होती है, वे ही महात्मा पुरुष माने गए हैं। ठीक है, इति तथ्यतः, ये बिल्कुल प्रमाणिक रूप से सत्य है। तो महात्मा न शब्द यहाँ पर सही हो जाएगा। पक्वम फलम कह त्यजति, पका हुआ फल कौन त्याग देता है? जनः लोग त्याग देते हैं, विमूढ़ मूर्ख लोग त्याग देते हैं, पापिनः पापी लोग तो त्याग देते हैं, क्रोधिन क्रोधियों के द्वारा त्याग दिया जाता है। तो क्या उत्तर है इसका? विमूढ़धि पक्वम फलम त्यजति। विमूढ़धि जो व्यक्ति होते हैं, मूर्ख व्यक्ति जो होते हैं, वो पके हुए फल को छोड़ देते हैं और कच्चे फल को खाते हैं। वो किस प्रकार के होते हैं? बोले किन का उदाहरण दिया गया है? बोले उन पुरुषों के का उदाहरण दिया गया है जो कठोर, जो मीठी वाणी को छोड़कर कठोर वचन बोलते हैं, वो उन मूर्खों के समान होते हैं जो पके हुए फल को छोड़कर कच्चा फल खाने में विश्वास रखते हैं। ठीक है, ये एक उपमा दी गई है इस हमारे श्लोक में। कीदृशः वाचम विमूढ़धि अभ्युदीर्यते, किस प्रकार की बोली को, वाणी को विमूढ़धि अभ्युदीरते, किस प्रकार की वचनों को विमूढ़धि यानी मूर्ख लोग बोलते हैं। बताइए कैसे वचनों को बोलते हैं? बोले परुषाम कठोर वचनों को, मूर्खम मूर्ख वचनों को, ऋजुताम वचनों को, या कोई भी नहीं। तो कहेंगे परुषाम कठोर कठोर वचनों को। परुषाम वचन वाचम कौन कहते हैं? विमूढ़धि अभ्युदीरते। चक्षुष्मंता के प्रकीर्तितः, चक्षुष्मंतः यानी आंखों वाले, नेत्र वाले कौन माने गए हैं? मूर्ख मूर्ख माने गए हैं, विद्वांसः विद्वान माने गए हैं, सेवक माने गए हैं, या सभी माने गए हैं। चक्षुष्मंतः केवल विद्वान होते हैं और बाकी के जिन जो विद्वान नहीं होते हैं, जिनके पास ज्ञान नहीं होता है, वो तो चक्षुर नामनी, केवल उनकी जो आंखें होती हैं उनके बदन पर, तस्य वदने चक्षुर नामनी मन्यते, उनके जो उनके चेहरे पे तो जो आंखें होती हैं कैसी होती हैं? केवल नाम मात्र की होती हैं। तो यहाँ पे विद्वांसः शब्द सही हो जाएगा। केशाम वदने तु ते चक्षुर्नामनी मते, किनके वदन पे तो चक्षु यानी आंखें केवल नामनी मते, नाम के लिए मानी गई हैं। किनके वदनों पे? बालका नाम बालकों के वदन पर मानी गई है, पशु नाम पशुओं के मानी गई है, अन्य शाम दूसरे लोगों की मानी गई है, या जना नाम कि लोगों की मानी गई है। तो बोले विद्वान ही चक्षुष्मन्तः प्रकीर्तः, विद्वांसः एव चक्षुष्मन्तः प्रकीर्तः, अन्येषां तु दूसरों के पे तो क्या कहते हैं चक्षुर्नामनी मते, चक्षु जो हुए वो नाम के लिए होते हैं। तो अन्य शाम किन के वदनों पर? बोले अन्य लोगों के, विद्वानों को छोड़कर अन्य, तो अन्य शाम यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, कह विवेकेन तत्वार्थ निर्णय कर्तुम शक्यते, किस कौन विवेक के द्वारा तत्व का निर्णय करने में समर्थ होते हैं? कौन नर होते हैं, मित्र होते हैं, गृह होते हैं या वानर होते हैं? बताइए कौन अपने विवेक के द्वारा तत्व, तत्वार्थ यानी तत्व के अर्थ का निर्णय करने में समर्थ होते हैं? कौन होते हैं? मित्र होते हैं, घर होते हैं, वानर होते हैं, वो कहेंगे नर होते हैं। आगे लिखा है केनापि प्रकारेण, केनापि किसी भी प्रकार से, परैः न यानी दूसरों के द्वारा, किम न क्रियते दूसरों के प्रति क्या नहीं करना चाहिए, दूसरों के लिए क्या नहीं करना चाहिए, गम्यते जाना नहीं चाहिए, परिभूयते कि किम न क्रियते किस, केनापि, इसका फिर से समझ लेते हैं अर्थ, केनापि यानी किसके द्वारा भी, किसी भी प्रकार के द्वारा भी, अब प्रकारेण शब्द था इसमें केन शब्द इसका क्या बन रहा है, विशेषण बन रहा है, यानी किसी भी प्रकार से दूसरों के द्वारा किम ना क्रियते क्या नहीं की, किया जाता है, क्या नहीं किया जाता है उनको, गम्यते जाया जाता है, परिभूयते अपमानित किया जाता है, आगम्यते आया जाता है या खादते खाया जाता है। बोले जो वाक पटु चतुर मंत्री जो होते हैं और सभा में अकातर रहते हैं उनको केनापि प्रकारेण किसी भी प्रकार से परैः न दूसरों के द्वारा परिभूयते नहीं अपमानित किया जाता है। क्या नहीं कर सकते उसको, कोई भी अपमानित नहीं कर सकता है। तो परिभूयते यहाँ पर हमारा श्लोक के अनुसार सही उत्तर होता है। प्रभूतानि सुखानि कह इच्छति, बहुत अधिक सुख की इच्छा कौन करता है? नरः नर करते हैं, गजः हाथी करते हैं, वानर करते हैं, या कोई भी नहीं। बताइए बहुत अधिक सुख की इच्छा कौन करता है? नर। नर जो होता है व्यक्ति, मनुष्य जो होता है, उसकी इच्छाओं की तो कोई सीमा है नहीं। आज छोटी गाड़ी होगी तो कल लगेगा नहीं, साइकिल से शुरुआत कर लीजिए, एक अभी साइकिल होगी तो कहेंगे वो स्कूटर आ जाए, है ना, एक्टिवा आ जाए, एक्टिवा आ गई तो कहेंगे नहीं हमें बाइक मिल जाए, बाइक मिल गई तो फिर बाइक में भी कहेंगे नहीं रॉयल इनफील्ड चाहिए, वो भी आ गई तो अब कहेंगे अब कार चाहिए, कार में पहले सेंट्रो ले ली तो कहेंगे अब ये चाहिए, सफारी चाहिए, सफारी आ गई तो फिर अब किया चाहिए। भाई इच्छाओं की कोई लिमिट नहीं है। तो ये क्या लिखा हुआ है कि प्रभुतानी सुखानी कह इच्छति, बहुत अधिक सुखों की इच्छा कौन करता है? छोटा सा घर होगा फिर कहेंगे फ्लैट में रहेंगे, नहीं हम तो सिंगलेक्स में रहेंगे, फिर डुप्लेक्स में, फिर बंगलो, फिर ये और वो, फिर मतलब इच्छाओं की कोई सीमा नहीं है। किन की नहीं है? नरह। ठीक है, केभ्य अहितम कर्म न कुर्यात्, किसके द्वारा अहित कर्म नहीं किए जाने चाहिए, किसके द्वारा नहीं किए जाने चाहिए? ग्रामेभ्यः, केभ्यः, केभ्य। अब देखिए यहाँ पे केभ्य जो शब्द है वो कहाँ क्या क्या अर्थ बता रहा है? एक तो के लिए का अर्थ बता रहा है, एक से का अर्थ बता रहा है, है ना। केभ्य अहितम कर्म ना कुर्यात्, किसके लिए अहित कर्म ना करना चाहिए, किससे अहित कर्म ना करना चाहिए, दोनों का अर्थ, क्योंकि पंचमी और चतुर्थी और पंचमी के बहुवचन में यहाँ पे हमारे पास केभ्य शब्द बनता है, ठीक है। तो ग्रामेभ्य, ग्राम के लिए अहित कर्म नहीं करना चाहिए, परेभ्य दूसरों के लिए नहीं करना चाहिए, नगरेभ्य नगर के लिए नहीं करना चाहिए, बालकेभ्य बाल के बालक के लिए नहीं करना चाहिए। तो अर्थ क्या निकलेगा? परेभ्य दूसरों के लिए भी अहितम कर्मम न कुर्यात, यानी दूसरों के लिए भी अहित कर्म नहीं करने चाहिए। ये इसका सही उत्तर बन जाएगा। आगे देखते हैं, आचारः कीदृशः धर्मः कथ्यते, आचार को किस प्रकार का धर्म कहा गया है? बोले प्रथम धर्म कहा गया है। आचार यानी आचरण, हमारा व्यवहार कैसा धर्म है? बोले अच्छा आचार करना, अच्छा व्यवहार करना हमारा हमारा पहला धर्म होता है। तो यहाँ पे उत्तर क्या बन जाएगा? प्रथमो। आचार प्रथमो कह इति विदुषाम वचः, आचार पहला धर्म है, इति ऐसा विदुषाम वचः विद्वानों का वचन है। तो बताइए, कह आचार प्रथमो कह, आचार प्रथम क्या है? धन है, कर्म है, कार्य है या धर्म है? बताइए। तो क्या हमारा जो वाक्य है क्या बताता है? आचारः परमो धर्मः। तो यहाँ पे धर्म शब्द यहाँ सही हो जाएगा। लिखा हुआ है पद्यांशम अधिकृत अवबोधनात्मक कार्यम, यानी पद्यांशों पर आधारित अवबोधन कार्य है जिसमें कि अधोलिखितानां श्लोकानां पठित्वान, अधोलिखिता नीचे लिखे हुए श्लोकान श्लोकों को पठित्वा पढ़ करके तद आधारिता नाम उस पर आधारित प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पिता यच्छति यानी पिता यच्छति प्रदान करता है, पुत्राय पुत्र के लिए बाल्य बाल्यकाल में विद्याधनम महत महान विद्याधन प्रदान करता है। पिता अस्य पिता इसके लिए किम तपः तेपे कितनी तपस्या की है, पिता ने इसके लिए अस्य इसके लिए कितनी तपस्या की है, इत्युक्ति तत् कृतज्ञता, इति युक इति उक्ति ही तत् कृतज्ञता, यानी इतना इत्युक्ति ही एक ये देखिए स जो है कहाँ से आया है? विसर्ग से, हमारी सत्व संधि से आया है। इति युक्तिस्तत् कृतज्ञता जो लिखा है तो जो स है वो विसर्ग से आया है, इसलिए हम इसको विसर्ग के साथ में बोल रहे हैं। इति युक्ति ही तत् कृतज्ञता, ऐसा कहना ही उप, उसकी क्या होती है? कृतज्ञता होती है। किसकी? तत् यानी किसकी? उस पुत्र की कृतज्ञता होती है जो क्या करता है? पिता के उस तप की का एहसान मानता है। ये कहता है कि हाँ, ये इतना कर्म उन्होंने तपस्या मेरे लिए की जो उन्होंने मुझे इतना महान धन दिया। चलिए अब इससे जुड़े हुए प्रश्नोत्तर कैसे बन सकते हैं। विद्याधनम कह यच्छति, विद्याधन कौन देता है, कौन प्रदान करता है? तो यच्छति के पहले कर्तरी प्रथमा, कह शब्द कह रहा है प्रथमा विभक्ति का रूप ढूंढिए तो पिता में प्रथमा विभक्ति लगी है, तो ये इसका सही उत्तर बन गया। ठीक है, आगे लिखा है पिता पुत्राय कदा महत विद्याधनम यच्छति। पिता पुत्र के लिए कब महत धनम यच्छति, कब देता है बताइए। कदा यानी कब, तो कदा और पुत्र के जो उत्तर होते हैं सप्तमी विभक्ति में में मिलते हैं, तो सप्तमी विभक्ति कहाँ लगी है? बाल्ये लगी है, तो ये हमारा उत्तर बन गया। समझ गए। पिता पुत्राय बाल्ये किम यच्छति, पिता पुत्र को बाल्यकाल में क्या प्रदान करता है? बोले किम यच्छति, तो कहेंगे विद्याधनम यच्छति, विद्याधन देता है। किम में प्रथमा विभक्ति है और विद्याधन में भी प्रथमा है, लेकिन किम हमारा प्रथमा में भी किम बनता है, द्वितीया में भी किम बनता है। तो विद्या धन, धन शब्द भी प्रथमा में हो चाहे द्वितीया में हो, एक ही रूप बनाया जाता है। तो ध्यान कीजिएगा कि किम लगा है तो नपुंसक लिंगवाची शब्द ही हमें उत्तर में मिल जाएगा। ठीक है ना। आगे देखिए पूर्ण वाक्य उत्तर, पिता कस्मै विद्याधनम यच्छति। कस्मै का अर्थ क्या हुआ? किसके लिए। चतुर्थी विभक्ति एक वचन का किम शब्द का रूप है पुल्लिंगवाची। तो बताइए पुल्लिंगवाची कौन सा शब्द आया है? पुत्राय, पुत्र में चतुर्थी विभक्ति लगी है जो पुल्लिंग का है और प्रथमा विभक्ति एक वचन युक्त है। तो हम क्या करेंगे, कस्मै के स्थान पे पुत्राय लिखेंगे, आपका उत्तर बन जाएगा। पिता पुत्राय विद्याधनम यच्छति। कह तपस्ते पे लिखा हुआ है कौन तप करता है, कौन तपस्या करता है, तो कह के स्थान पे वही हमारा प्रथमा विभक्ति युक्त पिता लिख दीजिए और तपस्ते पे लिख दीजिए, उत्तर बन गया। ददाति इति पदस्य पर्याय पदम श्लोके किम प्रयुक्तम। ददाति का पर्याय पद श्लोक में क्या आया है, देने की बात किस शब्द से बताई गई है? यच्छति से बताई गई है। तो क्या करेंगे, कैसे आप उत्तर लिखेंगे? आप कहेंगे ददाति इति पदस्य पर्याय पदम श्लोके किम के स्थान पे आप कॉमा में लिख के लिख देंगे यच्छति प्रयुक्तम, उत्तर बन जाएगा। चलिए दूसरा देख लेते हैं। त्यक्त्वा धर्म प्रदाम वाचम। त्यक्त्वा यानी त्याग करके, धर्म प्रदाम वाचम, धर्मप्रद वचनों को त्याग करके परुषाम यह अभ्युदीरते, कहते हैं <clears throat> दीरयेत, कहते हैं जो यह, यहाँ से आ जाएगा, यह का अर्थ निकलेगा यानी जो लोग, ओ की मात्रा और फिर क्या दिख गया, अवग्रह दिख गया, समझ जाइए ये क्या बना है हमारा, प्रथमा विभक्ति है। और अभ्युदीरयेत यानी क्या कहते हैं, बोलते हैं।
धर्मप्रद वाणी को त्याग करके जो भी व्यक्ति कैसे परुषाम वाचम कठोर वचनों को बोलते हैं, वो क्या होते हैं? परित्यज्य यानी छोड़ करके फलम पक्वम, पके हुए फल को त्याग करके भूंगते खाते हैं, वो अपक्वम विमूढ़धि, वे मूर्ख, वे उन मूर्खों की भांति होते हैं जो अपक्वम खा लेते हैं, जो बिना पके हुए को खा लेते हैं और पके हुए फल को पक्वम फलम परित्यज्य, पके हुए फल को त्याग करके कच्चा अपक्वम फलम अपक्वम भुंगते विमूढ़धि, वो ऐसे मूर्ख होते हैं जो पके हुए फल को त्याग करके अपक्वम भुंगते यानी बिना पका हुआ फल खाते हैं, वैसे मूर्ख लोग होते हैं। त्यक्त्वा धर्म प्रदान वाचम परुषाम अभ्युदीरयेत। ठीक है, चलिए अब इसके हम देख लेते हैं। बताइए हमारे प्रश्नोत्तर कैसे आपने बनाए हैं। धर्म धर्म प्रदान वाचम त्यक्त्वा काम अभ्युदीरयते, कहते धर्मप्रद वाणी को त्याग करके किसको बोलते हैं, किसको बोलते हैं? बोले परुषाम, बोले कठोर वचनों को, कठोर वाणी को बोलते हैं परुषाम। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हमारा क्या आ जाएगा, धर्म प्रदान वाचम परुषाम यो अभ्युदरति, जो कठोर बोलते हैं धर्मप्रद वाणी को छोड़ करके। अब यहाँ पे धर्म प्रदान वाचम भी का ये भी, ये क्या वाचम शब्द क्या हो गया, एक विशेष बन गया, जो धर्म प्रदान भी इसका विशेषण बन रहा है और परुषाम शब्द भी विशेषण बन रहा है। एक पद में लिखना है तो हमने परुषाम शब्द का प्रयोग किया और वाचम का को लिख दोगे तो और भी अच्छी बात लग जाएगी, यानी कठोर वचनों को। ठीक है, अब आगे लिखा हुआ है हमारा प्रश्न, अपक्वम फलम कह भुंगते, बिना पका हुआ फल कौन खाते हैं? तो कह कह रहा है प्रथमा विभक्ति एक वचन युक्त शब्द ढूंढो, अपक्वम फलम भुंगते कौन, पूरे इसमें देख लीजिए। परित्यज्य, यहाँ पे तो क्रिया हो रही है, ल्यप लकार लगा है, फलम पक्वम द्वितीय विभक्ति लगी है, भुंगते क्रिया लगी है, अपक्वम ये भी हमारी क्या हुई, बिना पके हुए को विशेषण है, तो विमूढ़ प्रथमा विभक्ति युक्त शब्द मिल गया, तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। कहेंगे विमूढ़ धी, पूर्ण वाक्य में बनाना हो कैसे लिखेंगे, विमूढ़ धी अपक्वम फलम भुंगते, या फिर अपक्वम फलम विमूढ़ धी भुंगते। क्रम बदल जाएगा, कोई परेशानी नहीं है, उत्तर का अर्थ सही रहता है। संस्कृत में हमारे जो क्रम होता है आगे पीछे होने से उसका कोई अर्थ नहीं परिवर्तित होता, क्योंकि हर विभक्ति अपना अर्थ अपने पास रखती है। विमूढ़धि कीदृशीं वाचम परित्यज्यति, विमूढ़धि जो होते हैं किस प्रकार की वाणी को त्याग देते हैं, किस बार किस तरह की वाणी का त्याग करके वो कठोर वाणी बोलते हैं, बोले धर्म प्रदान वाचम। देखिए यहाँ पे त्यागने की बात हो रही है तो आप वाणी की विशेषता कीदृशी बताएंगे, और विमूर्धि कीदृशी वाचम अभ्युदीर्यते लिखा हुआ होता तब आप लिखते यहाँ पे परुषाम वाचम, परि अभ्युदीर्यते, ठीक है, तो दीर्यते आप लिख देते इस प्रकार से, ठीक है ना। तो क्योंकि वाचम शब्द की दोनों तरफ ही विशेषता दी गई है आगे पीछे। पक्वम फलम, जैसे फल की भी फल एक पद दिया और पक्वम और अपक्वम दोनों शब्द इसी के एक ही जगह पर विशेष एक ही है जिसकी विशेषताएं दो हो रही हैं। पक्वम फलम त्यक्त्वा अपक्वम फलम कह खादति, वही देखिए उसको बड़ा करके लिख दिया, पूरा एक एक विस्तार करके लिख दिया, सो पूर्ण वाक्य का बन गया है। तो वही कान इधर से पकड़ लो चाहे इधर से पकड़ लो, बात एक ही है, है ना। तो क्या, क्या लिखा है, पक्वम फलम त्यक्त्वा अपक्वम फलम कह के स्थान पे विमूढ़धि लिख दिया और उत्तर बन गया अपना, ठीक है। विमूढ़धि किम करोति, फिर वही उत्तर हमें उस तरह से लिखना है कि विमूढ़धि क्या करते हैं, पक्वम फलम त्यक्त्वा अपक्वम फलम खादति। नहीं समझ में आए तो ये लिखा हुआ है विमूढ़धि पक्वम फलम परित्यज्य पक अपक्वम भुंक्ते, लिख दोगे उत्तर बन जाएगा आपका, ठीक है ना। ऐसा कोई नहीं है कि आपको अपने हिसाब से आप जो श्लोक है उसमें से भी लिख सकते हैं। विमूढ़धि कीदृशम फलम परित्यज्य अपक्वम भुंक्ते, तो कीदृशम की जगह लिख दीजिए पक्वम। मूर्ख लोग पके हुए फल को त्याग करके बिना पका हुआ फल खा लेते हैं। वैसे ही होते हैं जैसे कि अच्छा मधुर वचन बोला जा सकता है, मीठी भाषा भाषा में वो बात की जा सकती है, लेकिन हमें तो कट कड़वा ही बोलना है, तो बोलते रहो तो, तो मूर्ख के समान हो। तीसरा अगला श्लोक हमने क्या दिया था आपको, वाक्पटु धैर्यवान मंत्री सभायाम अपि अकातरः स केनापि प्रकारेण परेण न परिभूयते। कहते हैं वाकपटु बोलने में जो चतुर हो, धैर्यवान हो, जो धैर्य धारण करे, ऐसे नहीं जरा सी बात करी और उतावले होके लड़ भिड़ने लगे, नहीं, धैर्यवान जिसके अंदर धैर्य हो, बात सुने धीरजता से, धैर्य धारण करके सुने, फिर उसका चतुरता से उसका उत्तर दे। तो वाकपटु बोलने में जो चतुर हो, पटु का अर्थ क्या होता है, चतुर। पट होता है कपड़ा, पट का अर्थ क्या होता है कपड़ा, और छोटी की मात्रा लग जाने से पटु का अर्थ होता है चतुर। वाकपटु यानी बोलने में चतुर, धैर्यवान मंत्री और धैर्य धारण करने वाला मंत्री। और कह रहे हैं सभायाम अपि अकातरः, और सभायाम सभा में भी जो निडर रहे, कातर का अर्थ क्या होता है डरपोक, और अकातर का अर्थ होता है निर्भय, जो सभा में भी निर्भय रहे, सह वो मंत्री, केनापि प्रकारेण किसी प्रकार से परैर्न, परैर्न शब्द किससे मिलकर बना हुआ है हमारा, परैः न, यानी दूसरों के द्वारा नहीं, परिभूयते दूसरों के द्वारा, परिभूयते का अर्थ क्या हुआ, अपमानित नहीं होता है। चलिए प्रश्न के उत्तर दीजिए। वाकपटु कहा, क्या बनेगा उत्तर, मंत्री।
केनापि प्रकारेण कह परेण परिभूयते, किसी भी प्रकार से कौन दूसरों के द्वारा अपमानित नहीं होता है? मंत्री। दोनों ही कह कह लिखा हुआ है, प्रथमा विभक्ति युक्त मंत्री हो जाएगा। कह अकातरः, कौन निर्भय होता है? मंत्री। आगे देखिए, मंत्री के गुणा संति, भाई लिखत के सब मंत्री के बारे में तो बताई गई है। मंत्री के गुणा संति, वाकपटुः धैर्यवान अकातर एते गुणा संति। कातरः इति, कातर यानी डरपोक, इति पदस्य विलोम पदम श्लोके किम प्रयुक्तम? तो आप लिखेंगे कातरः इति पदस्य विलोम पदम श्लोके अकातरः अस्ति। तिरस्कृते इति पदस्य पर्याय पदम श्लोके किम प्रयुक्तम? तिरस्कृते, तिरस्कृत किया जाता है, अपमानित किया जाता है, इसका तिरस्कृत का पर्याय पद कौन सा आया है? परिभूयते, अपमानित का, तिरस्कृत का, तिरस्कार करने का परिभूयते पर्याय पद बन जाता है। चलिए अगले श्लोक को देखते हैं। आचारः परमो धर्मः इति एतत्, कहते हैं इति एतत् विदुषां वचः। आचार पहला धर्म है, आचरण करना, सत आचरण करना हर एक मनुष्य का प्रथम धर्म है, ऐसा विद्वानों का वचन है। तस्मात् रक्षित, उसकी रक्षा के लिए सदाचारम, उस सदाचार की रक्षा के लिए प्राणेभ्यो अपि विशेषतः, तस्मात् रक्षित, उसकी रक्षा करनी चाहिए हमें। प्राणों से भी बढ़कर, प्राणेभ्यः अपि, प्राणों से भी बढ़कर विशेष रूप से सदाचार की तस्मात् रक्षित, हाँ, उसकी रक्षा करनी चाहिए, उस सदाचार की रक्षा करनी चाहिए। चलिए इसके प्रश्न देख लेते हैं कैसे बनेंगे। प्रथमः धर्मः कः? तो कहेंगे आचारः। आचारः प्रथमो धर्मः इति केषां वचः, किसका वचन है? षष्ठी विभक्ति युक्त विदुषां वचः। फिर देखिए प्राणेभ्यो अपि कः रक्षणीयः, प्राणों से भी बढ़कर कौन रक्षणीय है? तो कहेंगे सदाचारम। आगे देखिए सदाचारः केभ्यः रक्षणीय, पूर्ण वाक्य का भी भाई उसी तरह से हमारा उत्तर बन जाएगा। प्रश्नवाचक शब्द हटाइए, उत्तर लिखिए, उत्तरवाची शब्द लिखिए और बन जाएगा। सदाचारः प्राणेभ्यो अपि रक्षणीय, केभ्य की जगह लिख दिया प्राणेभ्य और अपि भी लगा दिया, अपि दिया हुआ था श्लोक में साथ में लिख दिया। धर्मः इति पदस्य विशेषण पदम किम, धर्म का विशेषण क्या आया है? प्रथम धर्म। कैसा धर्म? बोले पहला धर्म, तो प्रथमः इति विशेषणम पदम अस्ति। विदुषां वचः किम, विदुषा विद्वानों का क्या वचन है? आचारः परमो धर्मः इति विदुषां वचः वाचम। ठीक है, चलिए अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। मंजूषातः समुचित पदानि चित्वा अधोलिखित श्लोकयो अन्वयं पूरयत। नीचे मंजूषा से, मंजूषा से शब्दों को चुन करके आपको श्लोकों के अन्वय लिखने थे, तो आपने क्या लिखा? अस्मिन, अस्मिन शब्द लिखा था। अस्मिन सप्तमी विभक्ति होता है तो उसके साथ में यानी कोई भी सर्वनामवाची शब्द जिस विभक्ति के साथ में हो तो समझ लीजिए उसके बाद निश्चित ही कोई ना कोई संज्ञावाची शब्द उसी विभक्ति का मिल रहा हो तो तुरंत लिख देना, क्योंकि वो उसका विशेषण हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे लिखा भी है अस्मिन लोके।
इस जगत में विद्वांसः एव विद्वान ही चक्षुष्मन्तः प्रकीर्तितः, चक्षुष्मन्तः यानी आंखों वाले माने गए हैं, नेत्र नेत्रवान माने गए हैं। अन्येषां वदने तु अन्यों के वदन पर तो ते जो आंखें हैं चक्षुर नामनी मते, केवल चक्षु जो है नाम मात्र की मानी गई हैं। अन्वय क्या बना है इसका? अस्मिन लोके इस संसार में, इस जगत में विद्वांसः एव चक्षुष्मन्तः प्रकीर्तितः। चक्षुष्मान मतलब चक्षु का अर्थ क्या हुआ? आंखें, मंतः मान, आंखों वाले, मानवान कहाँ आता है हमारा? शानच प्रत्यय में आता है, यानी आंखों वाले माने गए हैं। अन्य शाम वदने तु अन्यों के वदन पर तो वे कैसे होते हैं? बोले ते, ते का अर्थ गायब था यहाँ पे, ये लिखा था ना ते चक्षु नामनी, तो ते अन्यों के बदन पर तो जो क्या कहते हैं वे चक्षु जो होते हैं नामनी, नाम मात्र के मते माने गए हैं। तो ये इसका अन्वय बनेगा। चलिए आगे देख लेते हैं। यह इक्ष यह इक्षति आत्मनः श्रेया प्रभूतानि सुखानि च न कुर्याद अहितं कर्म सा परिभ्य कदापि च। कहते हैं यह जो इक्षाति इक्षति जो चाहते हैं आत्मनः अपने श्रेय, अपने अपने सुख को, अपनी श्रेष्ठता को चाहते हैं, प्रभुतानि सुखानि और बहुत अधिक सुख चाहते हैं, ना कुर्यात वे नहीं करते हैं अहितम कर्म, कभी भी अहित कर्म नहीं करते हैं, सपरिभ्य वे दूसरों के लिए न कुर्यात अहितम कर्म कदापि च, और वे कभी भी दूसरों के लिए अहित कर्म नहीं करते हैं। जो यह यानी जो इक्षति चाहते हैं आत्मनः श्रेय प्रभुतानि सुखानि च, ठीक है। तो हम अन्वय के लिखेंगे यह यानी जो अपना श्रेय और प्रभुतानि सुख की इच्छा करते हैं, यह आत्मनः श्रेयः प्रभुतानि सुखानि इच्छति सह वे कदापि कभी भी परेभ्य अहितम कर्म न कुर्यात्। ठीक है, ये इसका अन्वय बनेगा। अन्वय लेखन में हालांकि हमने करवा दिए हैं, इसलिए अब जल्दी करवाते जा रहे हैं, आप मिला लीजिए आपने सही उत्तर किया या नहीं। अवक्रता यथा चित्ते तथा वाची भवेत् यदि, अवक्रता यदि चित्त में हो और वैसी ही वाणी में हो, तदेवाहु महात्मना समत्वम इति तथ्यतः, तदेव आहु एस तत् एव आहु वैसा ही कहा गया है महात्मनः महात्माओं के द्वारा वैसा ही कहा गया है, समत्वम इति इसी को ही महात्माओं के द्वारा समत्व कहा गया है, इति तथ्यतः ऐसा प्रमाणिक है। तो हम कहेंगे यथा चित्ते यानी जैसी चित्त में अवक्रता हो, तथा वाची तथा यदि वाची भवेत वैसी ही अगर वाणी में होनी चाहिए। यथा जैसी चित्त में अवक्रता है वैसी ही यदि वाणी में हो तो महात्मनः निश्चित रूप से प्रमाणिक रूप से उसी को ही समत्वम इति आहु, समत्वम कहते हैं। ठीक है, ये आपका अन्वय बन जाए। मंजूषाया सहायेन श्लोकस्य भावार्थम रिक्त स्थानानि पूरित्वा पुनः लिखत। मंजूषा की सहायता से श्लोक के भावार्थ को रिक्त स्थान को पूर्ण कर, पूर्ण करके फिर से लिखना है। ध्यान कीजिएगा, भावार्थ जब आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखें, अभी तो रिक्त स्थान मिल गए तो हमने फटाफट फटाफट लिख दिए, लेकिन अपनी आंसर शीट में आंसर फिल करने के बाद उस भावार्थ को लिखना है ना, इतना सब कुछ दे दिया है, केवल चार अक्षर अपने आप से जोड़ना है और पूरा पेपर में से देख के ही उतारना है, लेकिन पूरा उतार के आना, ऐसा नहीं करना कि वो चार शब्द में आप वो भी ऐसे लिख दो, एक दो और तीन और चार और करके आपने ख़त्म कर दिया। नहीं, भावार्थ मतलब पूरा भाव का अर्थ लिखो, है ना, ऐसे नहीं करना है कि रिक्त स्थानों की तरह बस एक दो तीन चार उत्तर लिखे और खत्म कहानी। नहीं, क्या लिखा लिखते हैं, रिक्त स्थानानि पूरित्वा, रिक्त स्थानों को पूर्ण करके पुनः लिखत, फिर से लिखो, पूरा करके लिखो। तो क्या है हमारा श्लोक? वाक्पटुः धैर्यवान मंत्री सभायाम अपि अकातरः स केनापि प्रकारेण परैः न परिभूयते। वाक्पटु बोलने में जो चतुर होता है वो, और कैसा धैर्यवान मंत्री सभा में जो अकातर होता है, निडर होता है, वह किसी भी प्रकार से, वो किसी भी प्रकार से दूसरों के द्वारा अपमानित नहीं होता है। तो भाव का अर्थ क्या है, इसका भाव क्या निकल रहा है कि जो मंत्री संभाषणे चतुर, बोलने में चतुर हो, कहाँ पर हो, सभायाम, सभा में जो बोलने में चतुर हो, धैर्य युक्त हो, निर्भीक होता है, च भवति सह मंत्री, वह मंत्री विरोधिर्भिः, विरोधियों के द्वारा कथमपि किसी भी प्रकार से तिरस्कृतुम न शक्यते, तिरस्कृत नहीं हो सकता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। आचारः परमो धर्मः इति एतद् विदुषां वचः, आचार प्रथम धर्म है, ऐसा विद्वानों की, की वाणी वचन है। तस्मात् रक्षित, उसकी रक्षा के लिए, सदाचार उसकी रक्षा के लिए, सदाचार में उस सदाचार की रक्षा के लिए प्राणेभ्य अपि विशेषता, प्राणों से भी बढ़कर उस सदाचार की रक्षा करनी चाहिए। रक्षेत वही चाहिए, विधिलिंग लकार की यहाँ पे क्रिया लगी, रक्षा करनी चाहिए। सदाचार को या सदाचार की प्राणों से भी बढ़कर विशेषता है, यानी बढ़कर, प्राणों से भी बढ़कर तस्मात् रक्षित, उसकी रक्षा करनी चाहिए। भावार्थ क्या है? विदुषाम वचः इति, विद्वानों की वाणी ये है, विद्वानों के वचन ये हैं कि आचारः प्रथमो धर्मः, आचार प्रथम धर्म होता है। विशेषतः विशेष रूप से प्राणेभ्यो अपि, प्राणों से भी बढ़कर रक्षित रक्षा करनी चाहिए। तस्मात् सदाचारम, उस सदाचार को प्राणों से भी बढ़कर रक्षा करनी चाहिए। ठीक है, तो ये भाव का अर्थ है। अगर हम श्लोकों को या किसी भी पार्ट को जब पढ़ लेते हैं तो ये सब चीज़ें बिल्कुल खेल रह जाती हैं, आसानी से हो जाती हैं। ज़रा कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कि आपने कितने किए सही, कितने सही निकले, कितने गलत निकले, और गलत निकले तो कहाँ निकले, किस में डाउट है, जिससे कि हम लाइव सेशन में उन डाउट को आपको क्लियर कर सकें। तो टेस्ट पेपर के में ये जो हम आप सॉल्यूशन की सीरीज़ बना रहे हैं, इसमें कमेंट्स में आप अपने डाउट्स ज़रूर लिखते जाइए कि इस पार्ट में आपको यहाँ पर डाउट है, ठीक है ना। ये आप करोगे तो जिससे कि हम जब लाइव लेंगे तो हमारे पास आपके डाउट्स होंगे, हमें भी पता होना चाहिए कि आपको परेशानी कहाँ है। परेशानी होगी भाई, डॉक्टर को आपको अपनी बतानी पड़ेगी ना बीमारी, तभी तो उसका के हिसाब से दवाई देंगे, तभी उसी के हिसाब से तो आपको ठीक कर पाएंगे, है ना। जहाँ कमी होती है उसको पूरी कर देंगे, आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि अब बस अपनी टेस्ट पेपर की सीरीज़ ख़त्म हो गई है तो बस चलेंगे और आपको आगे की जो प्रैक्टिस है, प्रैक्टिस का डाउट सॉल्विंग सेशन अब लाइव शुरू करेंगे, बस, जिससे कि आपकी पढ़ाई ऐसी हो जाएगी कि आप कहोगे आने दो आज संस्कृत का पेपर, आज तो 40 में से हम 40 ही लेके आएंगे। क्या हुआ कि वो सब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव में तो 40 में से 40 लाए ही थे, हमें पता था कि झंडे आपने गाड़ दिए थे तो 40 में से 40 ला के बच्चों ने। और अब हमें पता है कि सब्जेक्टिव में भी, लिखने वाले में भी बच्चे बहुत अच्छे मार्क्स लाने वाले हैं, तो हमें कोई चिंता की बात नहीं है। ये सारे वीडियोस जाके वेबसाइट पे जाओ, वहाँ पे बहुत अच्छे से मिल जाएंगे, वहाँ पे अरेंज है क्लास से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे आपको आपके वन शॉट रिवीजन हो, चाहे आपके टेस्ट पेपर हो या कोई भी चीज़ हो, आपको वेबसाइट पे क्या अरेंज मिल जाएगी, ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। प्लेलिस्ट वगैरह ज़्यादा यूट्यूब पे सर्च करो मिलती नहीं है, तो वेबसाइट का यूज़ कीजिए, ऐप डाउनलोड कीजिए, उससे पढ़ाई कीजिए, बस बस पढ़ते रहिए। और हिंदी मीडियम वाले बच्चों को भी बता दीजिए, उन्हें भी बता दीजिए कि magnet brains हिंदी चैनल बन चुका है, जिस पे आप लोगों के लिए भी स्टेट बोर्ड की पढ़ाई हिंदी में करवाई जा रही है, तो आप लोग भी पढ़ो आराम से, ठीक है ना, magnet brains पर, और बिल्कुल फ्री। मिलते हैं Next Video में, अब हम शुरू करेंगे अपने अगले एक और नई टॉपिक को। तब तक के लिए धन्यवाद।